नमस्कार दोस्तों, welcome to GK fast revision. आपके सामने सवाल है, सुभाष चंद्र बोस किस वर्ष Congress पार्टी के अध्यक्ष बने थे? In which year Subhash Chandra Bose became president of Congress party? Option है आपके सामने 1905, 1947, 1924 या फिर 1938। तो सही उत्तर है इस सवाल का 1938। 1938 के हरिपुरा सेशन की अध्यक्षता की थी सुभाष चंद्र बोस जी ने। अब इन्होंने एक Congress का अधिवेशन था तो हम Congress के बारे में जान लेते हैं। Congress की स्थापना हुई थी 28 दिसंबर 1885 को। ये एग्जैक्ट डेट आपसे एग्जाम में पूछी जाती है। 28 दिसंबर 1885 को इंडियन नेशनल Congress की स्थापना हुई थी। इसकी स्थापना की थी ए ओ ह्यूम ने। ए ओ ह्यूम ने इसकी स्थापना की थी। इसका हर साल अधिवेशन हुआ था। इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट अधिवेशन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं कौन-कौन से इसके एग्जाम, अधिवेशन एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला है 1885 का बम्बई अधिवेशन। ये इसके पहले चार अधिवेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो बहुत सारे एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाते हैं। पहला अधिवेशन हुआ था बम्बई में, इसकी अध्यक्षता की थी व्योमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी ने। और ये सवाल भी बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ है कि पहले Congress अधिवेशन में कितने प्रतिनिधि उपस्थित थे। सही उत्तर हो जाएगा इसका 72, बहत्तर प्रतिनिधि पहले Congress अधिवेशन में उपस्थित थे। 1886 में अधिवेशन हुआ था कलकत्ता में, इसके अध्यक्ष थे दादा भाई नौरोजी। 1887 में अधिवेशन हुआ था मद्रास में और इसके अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। ये प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे इंडियन नेशनल Congress के, ये आपको याद रखना है। 1888 में हुआ था इलाहाबाद में अधिवेशन, जॉर्ज यूल इसके अध्यक्ष थे और ये भी प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे। इनसे बहुत बार एग्जाम में सवाल पूछे जा चुके हैं। 1893 में लाहौर में अधिवेशन हुआ था और दादा भाई नौरोजी ने इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। 1905 में बनारस में अधिवेशन हुआ था और गोपाल कृष्ण गोखले जी ने इसकी अध्यक्षता की थी। 1906 में जिस वर्ष मुस्लिम लीग की भी स्थापना हुई थी, इस वर्ष कलकत्ता में अधिवेशन हुआ था और दादा भाई नौरोजी इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे। स्वराज्य शब्द का प्रथम बार प्रयोग दादा भाई नौरोजी ने इस अधिवेशन में किया था। अब यहाँ पर एक सवाल और भी पूछा जा चुका है, दादा भाई नौरोजी ने कौन से तीन वर्ष में इंडियन नेशनल Congress के अध्यक्ष अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो ये इसका आंसर हो जाएगा 1886 में, 1893 में और 1906 में। ये सवाल पूछा हुआ है इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। 1907 में सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता की थी रास बिहारी घोष ने और इसे सूरत स्प्लिट भी कहा जाता है क्योंकि सूरत, सूरत के अधिवेशन में Congress का विभाजन हुआ था गरम दल और नरम दल में। 1916 का लखनऊ अधिवेशन, इसकी अध्यक्षता, इसकी अध्यक्षता की थी अंबिका चरण मजूमदार ने और इस अधिवेशन में Congress और मुस्लिम लीग एक साथ आ गए थे।
इसके बाद अधिवेशन है 1917 का कलकत्ता अधिवेशन। यहाँ पर एनी बेसेंट ने इसकी अध्यक्षता की थी और ये प्रथम महिला अध्यक्ष थी इंडियन नेशनल Congress की। ये सवाल भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 1919 में अमृतसर में अधिवेशन हुआ था और पंडित मोतीलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। 1922 में जिस समय स्वराज्य पार्टी का गठन हुआ था, इस समय गया में अधिवेशन हुआ था और देशबंधु चित्तरंजन दास ये गया के अधिवेशन के अध्यक्ष थे। अब यहाँ पर बहुत सारे लोगों को देशबंधु और दीनबंधु में कंफ्यूजन होता है। तो देशबंधु कहा जाता है चित्तरंजन दास और दीनबंधु कहा जाता है सी एफ एंड्रूज को। ये भी आपको याद रखना है, सी एफ एंड्रूज को दीनबंधु कहा जाता है और देशबंधु यहाँ पर लिखा है चित्तरंजन दास को कहा जाता है। 1923 में दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता की थी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने और ये सबसे कम उम्र के Congress के अध्यक्ष थे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। 1924 में बेलगाम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी महात्मा गांधी ने और इकलौते ऐसा अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल हो जाता है। 1925 में कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी सरोजिनी नायडू जी ने और ये प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी। ये दोनों सवाल अलग है, प्रथम महिला अध्यक्ष और प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष। प्रथम महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट, जिन्होंने 1917 में कलकत्ता में अधिवेशन की अध्यक्षता की थी और 1925 में सरोजिनी नायडू जी ने कानपुर में अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, जो कि प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी। 1928 में कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की थी पंडित मोतीलाल नेहरू ने। 1929 में लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी और यहाँ पर इन्होंने पूर्ण प्रस्ताव, पूर्ण प्रस्ताव, पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव दिया था। 1931 में कराची अधिवेशन की अध्यक्षता की थी सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने। इसके बाद है 1936 के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता की थी जवाहरलाल नेहरू ने। 1937 का फैजपुर अधिवेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहली बार गाँव में इंडियन नेशनल Congress का सत्र हुआ था। इसकी अध्यक्षता की थी जवाहरलाल नेहरू ने और फैजपुर में ये आयोजित किया गया था। 1938 में जो कि सवाल में पूछा हुआ है, इसकी अध्यक्षता की थी सुभाष चंद्र बोस ने और ये हुआ था हरिपुरा में। 1939 में त्रिपुरा में अधिवेशन हुआ था, इसके भी अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस जी को चुना गया था, लेकिन इन्होंने हराया किसको था? इन्होंने हराया था पट्टाभी सीतारमैया को, जो महात्मा गांधी जी के, महात्मा गांधी जी की तरफ से लड़ रहे थे। इसीलिए सुभाष चंद्र बोस जी ने इस अध्यक्षता का त्याग पत्र दिया और राजेंद्र प्रसाद को इसके बाद अध्यक्ष बनाया गया था। और 1939 में ही सुभाष चंद्र बोस जी ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। 1940 में रामगढ़ अधिवेशन के अध्यक्ष थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद।
1946 में मेरठ अधिवेशन के अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी और 1947 में जिस समय भारत आज़ाद हो गया, इसके इस समय अधिवेशन के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और ये हुआ था दिल्ली में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।